अभी मैं मौजूद हूँ चितरपुर प्रखंड के सोनार मोहल्ला में, जहाँ पे आप देख सकते हैं एक छोटे से बच्चे का जो हुनर है वो आपको मैं आज इस वीडियो में दिखला रहा हूँ कि एक स्कूल में सिक्स क्लास में पढ़ने वाला एक छोटा सा बच्चा जिसका उम्र लगभग 12 से तेरह तेरह वर्ष का है और अभी से ही ये हुनर है कि आप देख सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि अयोध्या में निर्मित जो प्रभु श्री राम जी का जो मंदिर है, भव्य राम मंदिर, उसी का प्रारूप ये बनाया है। और ये पूरा जो मंदिर है आप जो वीडियो में देख पा रहे हैं, ये मंदिर कूट और फेविकोल और पेपर पिन के सिर्फ माध्यम से उसी के सहारे ये बनाया गया है और काफी खूबसूरत ये आप देख सकते हैं राम मंदिर का जो बनाया गया है प्रारूप काफी खूबसूरत है। तो आइए इस बच्चे से मिलते हैं। दूसरी ओर आप इधर देख सकते हैं जो कि पुरी में स्थित बाबा जगन्नाथ जी का मंदिर है, वो उसका भी यहाँ पे देख सकते हैं प्रारूप बनाया गया है जो कि यही बच्चा बनाया है। तो आइए जानते हैं, जो कि रजरप्पा प्रोजेक्ट स्थित सरस्वती विद्या मंदिर का एक छात्र है और कक्षा सिक्स में ये पढ़ाई करता है। इसके साथ ही इस बच्चे में कई ऐसे हुनर हैं जो आपको मैं अभी इस वीडियो के माध्यम से, इस खबर के माध्यम से बतलाने जा रहा हूँ। ये बच्चा ड्राइंग भी जानता है, बच्चे के हाथों में गजब का कला है। आइए, क्या नाम है आपका?
श्रेयम कुमार।
श्रियम कुमार। कब से ये काम कर रहे हो तुम लोग?
ठंडा का छुट्टी जब मिला था तभी से।
तो सरस्वती विद्या मंदिर का छात्र हो?
हाँ।
तो स्कूल में ये सब सिखाया जाता है क्या?
सिखाया जाता है, ड्राइंग सिखाया जाता है, लेकिन ये सब भी सिखाया जाता है कभी कभी।
तो ये जो राम मंदिर है कब बनाया, कितना दिन इसका समय लगा?
इसका समय लगा चार दिन पूरा दिन रात रात नहीं दिन।
मतलब चार दिन में तुम ये कंप्लीट किया है, चार दिन लग गया। क्या क्या उपयोग किया है इसमें?
इसमें उपयोग हुआ कूट, फेविकोल और पेपर और पेपर पिन।
तो आपने सुना कि चार दिन में ये राम मंदिर बना के तैयार कर दिया है, जिसमें कि कूट, पेपर, पेपर पिन और फेविकोल उपयोग किया गया है। तो काफी अच्छा ये बनाया गया है, काबिले तारीफ है। आप देख सकते हैं इतनी छोटी सी उम्र में ये बच्चा ये सारा प्रारूप बना के यहाँ पे तैयार किया है। और स्कूल में भी मास्टर के द्वारा इसका नाम लिया जा रहा है कि हमारे स्कूल का बच्चा किसी से भी कम नहीं है, हमारे क्षेत्र में हमारा जिला का नाम इसी तरह से जो बच्चे हैं नाम रोशन करते हैं और अपने और अपने माता-पिता, इसके साथ ही पूरा जिला का, स्कूल का, सबका नाम रोशन करते हैं। इतने छोटे से उम्र में ये कलाकारी आपको देखने को मिल रहा है। और ये बाबू ये क्या है?
ये जगन्नाथ मंदिर है जो पुरी में है।
तो ये इसको बनाने में कितना टाइम लग गया?
इसको बनाने में दो दिन लगा।
दो दिन में बनाया। इसमें भी वही चीज उपयोग किया हुआ है।
हाँ इसमें भी वही चीज़ उपयोग हुआ बस पेपर नहीं हुआ इसमें थोड़ा सा थर्माकोल हुआ।
तो आप देख सकते हैं इसमें भी सेम ही है, इसमें सिर्फ थोड़ा सा थर्माकोल का भी उपयोग किया गया है, जो कि काफी खूबसूरत मंदिर है, जैसा कि आप अभी हमारे खबर में देख पा रहे हैं। और क्या-क्या इसके अलावा और क्या-क्या आता है?
ड्राइंग आता है और बस यही सब क्राफ्ट आता है।
अच्छा, तो ये जो बच्चा है इसके साथ-साथ पढ़ाई के साथ-साथ ये सब घर में बैठे-बैठे दिमाग में इसका यही सब चलता है कि कैसे हम क्या बनाएं, कैसे क्या करें। तो पढ़ाई में भी ये बच्चा तेज है। तो ऐसे बच्चों को लोग ज़रूर सहयोग करें, ज़रूर मदद करें, ताकि ये छोटा जो बच्चा है आगे चल के कुछ और बड़ा कर सके। तो बने रहिए हमारे इस न्यूज़ में और चैनल में, और जब तक आप ये देख रहे हैं हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं, इस बच्चे के लिए ज़रूर कुछ कमेंट करें कि ये मंदिर जो है श्री राम मंदिर जो अयोध्या में है और पुरी में स्थित बाबा जगन्नाथ जी का जो ये मंदिर बनाया है कूट से, आपको कैसा लगा तो आप कमेंट में ज़रूर बतलाइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।